हेलो बच्चों, मैं हूं अजय सर, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में वेलकम है। आज हम क्लास एट से Chapter 7 का Exercise 7.1 से क्वेश्चन नंबर सिक्स देखेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है? Price of fifteen tickets is rupees eighteen, how many tickets of the same price can be bought in seventy two rupees. देखिए फिफ्टीन टिकट्स का जो प्राइस है वो है एटीन रुपीज़। आपसे पूछा गया है कि सेवेंटी टू रुपीज़ में हम कितने नंबर ऑफ टिकट्स खरीद सकते हैं। तो देखिए हम पहले सपोज कर लेंगे, let price of X tickets in seventy two rupees, ठीक है, सेवेंटी टू रुपीज़ में हम एक्स टिकट्स खरीद सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे अब आपको टेबल बनाना रहेगा। टेबल जो बनाएंगे इसमें जो वर्ड्स लिखेंगे वो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपको रहेगा। देखिए यहाँ पे टिकट वर्ड आया है और प्राइस आया है, तो यहाँ पे लिखेंगे हम नंबर ऑफ टिकट्स, ये हमारा एक्स वाला कॉलम हो गया, ठीक। और फिर प्राइस आया, प्राइस किस में, रुपीज़ में है, तो यहाँ पे लिखेंगे price of tickets in rupees, ये हमारा वाई कॉलम, ठीक। अब देखेंगे, देखिए फिफ्टीन टिकट्स हैं, फिफ्टीन टिकट्स की प्राइस क्या थी, फिफ्टीन टिकट्स की प्राइस क्या थी, एटीन रुपीज़। फिर आपसे पूछा गया कि सेवेंटी टू रुपीज़ में कितने हम टिकट्स खरीद सकते हैं, तो हमने क्या सपोज किया है, एक्स टिकट। तो यहाँ पे एक्स टिकट को हम कितने रुपीज़ में खरीद रहे हैं अभी, सेवेंटी टू रुपीज़ में, ठीक है। तो ऐसे आप एक टेबल बना लेना। अब, अब ये जो सारे क्वेश्चन है ये हमारे डायरेक्ट वेरिएशन के हैं, तो अब हम यहाँ पे फॉर्मूला यूज़ करेंगे, ठीक है। तो फॉर्मूला है हमारा X one upon Y one is equals to X two upon Y two. ये हमारा है एक्स वन, ये हमारा वाई वन, ये हमारा एक्स टू और ये हमारा वाई टू। आइए सारे वैल्यू पुट कर लेते हैं। देखिए एक्स वन, एक्स वन किसके इक्वल है, फिफ्टीन के, वाई वन किसके इक्वल है, एटीन के, equal to X two, X two किसके इक्वल है यहाँ पे, एक्स के, और वाई टू इक्वल है सेवेंटी टू के। अपने को इस एक्स का वैल्यू फाइंड करना है तो अपन क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। या क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं, ओनली आप सेवेंटी टू का इधर मल्टीप्लाई कर देंगे फिफ्टीन से, तो इधर राइट साइड में एक्स बच जाएगा। तो एक्चुअली में इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं, x is equals to fifteen into seventy two और ये अपॉन में एटीन, एटीन वन जा एटीन, एटीन फोर जा सेवेंटी टू। तो यहाँ पे अब ये क्या हो गया, फिफ्टीन इंटू फोर, फिफ्टीन फोर जा होता है सिक्सटी। सो एक्स का वैल्यू क्या आ गया, सिक्सटी, और ये, ये नंबर ऑफ टिकट्स हो जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्या लिखिएगा, इधर साइड में देखिएगा, हम लिखेंगे यहाँ पे सिक्सटी टिकट्स Can be bought in 72 rupees ठीक है, आप 72 रुपीज़ में कितने टिकट्स खरीद सकते हैं? 60 टिकट्स। आइए बच्चों क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है? A car covers 432 kilometre in 48 litre of petrol. What distance will it travel in 20 litre of petrol? एक कार है जो 48 लीटर पेट्रोल में 432 किलोमीटर्स ट्रैवल कर रही है। तो आपसे पूछा गया है कि वही कार 20 लीटर ऑफ पेट्रोल में कितना ट्रैवल करेगी, कितना डिस्टेंस ट्रैवल करेगी या कवर करेगी। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे सपोज कर लेंगे let a car covers x kilometre in 20 litre of petrol. तो हमने यहाँ पे सपोज किया है जो कार है वो 20 लीटर ऑफ पेट्रोल में एक्स किलोमीटर उसने कवर किया, ठीक है। अब इसको हम टेबल के फॉर्म में लिख लेंगे। डिस्टेंस, डिस्टेंस हमारा किलोमीटर में रहेगा और यहाँ पे हम सेकेंड हमारा कॉलम रहेगा लीटर ऑफ पेट्रोल, ठीक है। ये एक्स वाला कॉलम, ये वाई कॉलम, ठीक। डिस्टेंस देखो 432 किलोमीटर्स कितने लीटर पेट्रोल में वो ट्रैवल की, 48 में। आपको पता नहीं है कि 20 लीटर में उसने कितना कवर किया, तो हमने यहाँ पे क्या सपोज कर लिया है, एक्स, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ पे फिर से हम फॉर्मूला यूज़ करेंगे, तो फॉर्मूला हमारा क्या है डायरेक्ट वेरिएशन का, यहाँ पे लिखते हैं formula x one upon y one is equals to x two upon y two. ये हमारा है x one, y one, x two, y two. आइए सारे वैल्यू पुट कर देते हैं। देखिए एक्स वन किसके इक्वल है, फोर हंड्रेड थर्टी टू के upon y one, y one है forty eight is equals to x two, x two equal है हमारे एक्स के ही और वाई टू इक्वल है यहाँ पे ट्वेंटी के। इस एक्स का वैल्यू फाइंड करना है, ठीक है अपने को। तो ये जो ट्वेंटी है ना, इसका इंटू हो जाएगा इस फोर हंड्रेड थर्टी टू से, तो राइट साइड में हमारा एक्स अब बच जाएगा। तो एक्चुअली में इसको ऐसे लिख सकते हैं, x is equals to four hundred thirty two into twenty upon forty eight. आप इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं, ठीक है। आप सिंप्लीफाई कैसे करेंगे इसको, आप टू के टेबल से पहले कर लेते हैं फिर और, तो उसमें बहुत लॉन्ग चले जाएगा। डायरेक्टली इसको करेंगे फोर्टी एट वन जा फोर्टी एट एंड फोर्टी एट नाइन जा होता है फोर हंड्रेड थर्टी टू। तो देखो यहाँ पे आप क्या बच जा रहा है, नाइन इंटू ट्वेंटी। आइए मल्टीप्लाई कर लेते हैं, नाइन जीरो ज़ा जीरो एंड नाइन टू ज़ा eighteen. So x का जो वैल्यू है हमारे पास क्या आ गया, ये हमारा किलोमीटर में आ गया, ठीक है। मतलब उस कार को 20 लीटर ऑफ पेट्रोल में वो कितना कवर कर पाएगा, 180 किलोमीटर्स। तो यहाँ पे आप लिखिएगा car will covers 180 kilometre in 20 litre of petrol. आइए बच्चों क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं। The cost of 2 dozen oranges is rupees 48. Find the cost of 108 oranges. देखिए आपके क्वेश्चन में बोला गया है 2 डजन ऑरेंज है, उसकी प्राइस या कॉस्ट है 48 रुपीज़। तो 108 ऑरेंजेस की प्राइस या कॉस्ट क्या होगी? देखिए यहाँ पे डजन में और यहाँ पे नंबर ऑफ ऑरेंज गिवन है, तो आप यहाँ पे समझ लीजिए 1 डजन इज इक्वल्स टू होगा 12 and 2 dozen is equals to हो जाएगा 24। मीन्स क्वेश्चन कुछ ऐसे है, 24 ऑरेंजेस का जो प्राइस है वो है 48 रुपीज़, ठीक है। तो आपको बताना है 108 ऑरेंज की प्राइस क्या होगी, ठीक। तो यहाँ पे हम सपोज कर लेंगे let cost of 108 oranges be x rupees, ठीक है। एक्स रुपीज़ होगा, हमने स्टार्टिंग में सपोज कर लिया। अब हम ऐसे एक टेबल बना लेंगे, तो एक रहेगा हमारा नंबर ऑफ ऑरेंज, ये x column, and cost of orange, ये वाई कॉलम। तो देखिए number of orange 2 dozen means 24 orange, 24 orange का कॉस्ट क्या है 48 रुपीज़। तो यहाँ पे हम रुपीज़ वाले या कॉस्ट वाले कॉलम में लिख लेंगे। फिर आपसे पूछा गया कि 108 ऑरेंज का कॉस्ट क्या होगा, हमने जो सपोज किया एक्स उसको यहाँ पे लिख लेंगे। अब यहाँ पे हम फिर से फार्मूला यूज़ कर लेंगे। तो देखिए हमारा फार्मूला डायरेक्ट वेरिएशन में कौन सा यूज़ होगा, x one upon y one is equals to x two upon y two, ठीक। ये हमारा x one, y one, x two, y two. आइए सारे वैल्यू पुट कर लेते हैं। देखिए एक्स वन के प्लेस में यहाँ पे हमारा 24, वाई वन के प्लेस में है 48 is equals to x two, x two किसके इक्वल है 108 के, ठीक। और हमारा वाई टू इक्वल है एक्स के, ठीक है। अब अपन क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, एक्स का मल्टीप्लाई 24 से हो जाएगा और 48 का 108 से। तो देखिए इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे 24 से, तो ये हो जाएगा 24x is equals to, ये हो जाएगा हमारा 108 इंटू फोर्टी एट, ठीक है। अब अपने को इस x का वैल्यू फाइंड करना है, तो ये जो 24 है ना वो इसके अपॉन में आ जाएगा, ठीक है। तो ये x is equals to हो जाएगा 108 into forty eight upon twenty four, twenty four one जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर टू जा फोर्टी एट। तो ये क्या हो गया हमारे वन वन ज़ीरो एट इंटू टू, इसका मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा हमारा टू हंड्रेड सिक्सटीन रुपीज़। मतलब कि 108 ऑरेंजेस का जो कॉस्ट है वो क्या हो जाएगा, 216 रुपीज़। तो इधर आप साइड में लिख दीजिएगा cost of 108 oranges is rupees two hundred sixteen. ये हमारा आंसर आ गया। आइए बच्चों क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 9 क्या है? A machine prints 200 pages in 5 minutes. How much time will it take to print 2 into ten to the power 3 pages? एक मशीन को 200 पेज प्रिंट करने में 5 मिनट्स लग रहे हैं। तो आपसे पूछा गया है कि उसी मशीन को 2 into ten to the power 3, it means 2000 pages print करने में कितना टाइम लगेगा। देखिए टेन स्क्वायर मीन्स 100 और टेन क्यूब या ten to the power 3 means हो जाएगा 1000, ठीक है। तो एक्चुअली में टेन टू दी पावर 3 का मीनिंग क्या है, 1000। 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे 2 का तो वो 2000 पेजेस हो जाएगा। तो आप यहाँ पे सपोज करना लेट अब machine prints 2 into ten to the power 3, या यहीं पे आप लिख सकते थे 2000 पेजेस, ठीक। यहाँ पे इसको और करके लिख सकते हैं और 2000 पेजेस इन एक्स मिनट, ठीक। हमने सपोज कर लिया। अब हमारे अब टेबल बना लेंगे। तो देखिए टेबल में एक टेबल, एक कॉलम हो जाएगा हमारा नंबर ऑफ पेजेस का और एक हो जाएगा हमारा टाइम। टाइम किसमें है, मिनट्स में है। तो देखिए नंबर ऑफ पेजेस 200 पेज को प्रिंट करने में कितना टाइम लग रहा है, 5 मिनट्स। तो यहाँ पे लिख लिए। तो इसको मतलब 2000 पेज को प्रिंट करने में कितना टाइम लगेगा, हमने सपोज कर लिया एक्स मिनट, ठीक। अब यहाँ पे हम डायरेक्ट वेरिएशन का फॉर्मूला यूज करेंगे, X one upon Y one is equals to X two upon Y two. ये हमारा एक्स वन है, ये हमारा Y one, X two and Y two. आइए वैल्यू पुट कर देते हैं। देखिए एक्स वन, एक्स वन किसके इक्वल है, 200 के, वाई वन इक्वल है 5 के, is equals to X two, X two equal है 2000 के और वाई टू इक्वल है हमारे पास एक्स के, ठीक है। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, एक्स का मल्टीप्लाई 200 से और 5 का मल्टीप्लाई हम 2000 से करेंगे, तो ये हो जाएगा हमारे पास 200 x is equals to 2000 into five. अपने को इस x का वैल्यू फाइंड करना है तो ये जो 200 है वो इसके अपॉन में आ जाएगा। So x is equals to हो जाएगा ये 2000 into five upon टू हंड्रेड। देखिए ये डबल ज़ीरो और ये डबल ज़ीरो दोनों कट जाएँगे, टू वन जा एंड टू टेन जा ट्वेंटी। तो ये क्या हो गया, टेन इंटू फाइव करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास फिफ्टी। टाइम किसमें देना है, मिनट्स में। तो देखिए एक्स का वैल्यू हमारे पास क्या आ गया, फिफ्टी मिनट। ठीक है, तो मशीन को 2000 पेजेस प्रिंट करने में कितना टाइम लगेगा, 50 मिनट्स। तो यहाँ पे आप लिखिएगा so a machine prints 2000 pages in 50 minutes.